उत्रखंड में बढ़ते कोरोना संक्रमन को देखते हुए धहरदून जिलापृश्यासन ने धहरदून के अस्पतालों पर बढ़ते लोड़ को कम करने के लिए विकासनगर तहसील शेत्र के दो अस्पतालों को कौविड-19 अस्पताल में तबदील कर दिया है इनमें से एक है विकासनगर का मुख्य कालंदी अस्पताल जो यमुना घाटी रवाई जोनपुर जोनसार और हिमाचल को स्वास्तर सुईधा मोहिया कराती है विकासनगर के कालंदी अस्पताल को जोनसार बावर यमुना घाटी का लाइफ लाइन भी कहा जाता है इस कालंदी अस्पताल में कोविट के मरीजों के लिए हर प्रकार की सुईधा उपलब्ध है वर्तमान में इस अस्पताल में कोविट की सुईधा के लिए 30 बैड में तब्रील किया गया है हॉस्पिटल प्रबंधक से पूछा गया जब इस संबन में अस्पताल प्रबंधक से पूछा गया तो उनको खहना था कि हमारे यहां COVID-19 के लिए परियाप्त सुईधा उपलब्ध है और उनके खाने रहने की भी सुईधा अस्पताल मुहया करा रहा है और COVID-19 मरीजों का निशुल्क इलाज किया जा रहा है और कालिंदी अस्पताल में ओक्सिजन की कोई कमी नहीं है कोविड अस्पताल की सेनी में थोड़ा सा रखा गया है जिला पर्था से निव्योस्ता किया क्या कहेंगे क्या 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 सुईधा है यह देखे यह देश के ओपर एक निशना इमर्जेंसी आई है तो इसमें मैंस्ट्रेट साब में हम लोगों भी अपॉइंट किया है इस इस एरिये के जो लोग है उसको कोविड पेसंट हैं उनका इलाज करने के लिए तो हमारे पास तीस बैड्ड ऑक्सिजन वाले और साथ बैड आईश्यू के हमने ओफर किये हैं अपने कोरोना पेसंट्स के लिए और अपना दिन राथ कोशिज करने में अपना बेस पॉसिब नहीं है लेकिन जो भी बैस पॉसिबल है इदर उदर से कोशिज करना है कि मैंसिम्म सुईता दे सकते हैं तो आपको राज्य सरकार से कुछ ऐसी जैसे यहां पर कोविड को किया गया है तो कुछ ऐसा देंगे कोवर्मेंट कुछ राज्य सरकार भी विचाने बहुत जिन आइस मों कुछ बात ने हैं चीज़ तंक